पूरे राज्य में कि हम पठन पाठन किसी कीमत पर अभी बाधित नहीं करेंगे। क्या बिहार कर्म भूमि है राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की, इसको माननीय मुख्यमंत्री कैसे भूल गए?
नई शिक्षक नियुक्ति नियमावली को लेकर शिक्षकों का आंदोलन लगातार जारी है और ख़ासतौर से 20 तारीख को शिक्षक बड़ा मार्च निकालने जा रहे हैं। कमिश्नर के पास ज्ञापन सौंपा जाएगा। हमारे साथ बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ के महासचिव हैं Shatrughan Prasad Singh, उनसे जान लेते हैं। सर, 20 तारीख को लेकर क्या तैयारी आप लोगों की है?
हमारी तैयारी पूरी हो चुकी है। पूरे राज्य के प्रमंडलीय मुख्यालय में हम लोग अपने अपने संघ भवन से अथवा एक निर्धारित स्थान से मार्च निकालेंगे और प्रमंडलीय मुख्यालय तक जाएंगे। हमारा यह प्रदर्शन पूर्णतः शांतिपूर्वक होगा और माननीय मुख्यमंत्री के नाम से संबोधित जो मांग संबंधी ज्ञापन है वह आयुक्त के माध्यम से हम समर्पित करेंगे। 20 का यही कार्यक्रम है।
अच्छा सर, ये क्या स्कूल आवर बाधित होगा?
नहीं नहीं नहीं, कल तो शनिवार है, कल तो साढ़े नौ बजे तक ही विद्यालय में पठन पाठन का काम होता है। इसलिए हमारा निर्देश है पूरे राज्य में कि हम पठन पाठन किसी कीमत पर अभी बाधित नहीं करेंगे। फिर 22 का भी जो हमारा कार्यक्रम है, हम विद्यालय कार्यकाल के बाद ही सत्याग्रह धरना पर बैठेंगे, अपनी उपस्थिति दर्ज करेंगे विद्यालय में। जो बच्चों के लिए पढ़ाने के लिए हमारे नाम से रूटीन बना हुआ है उसके मुताबिक काम करेंगे और कार्यालय अवधि समाप्ति के बाद हम अपने कार्यक्रम में लगेंगे।
सर, एक जो लेटर सरकार के तरफ से दिया गया है कि किसी तरह का धरना प्रदर्शन आंदोलन अवैध घोषित किया जाता है और एक्शन भी लिया जाएगा।
यह तो आपातकाल में भी ऐसा आदेश नहीं था, यह तो इन्होंने घोषित आपातकाल लगा दिया है। यह भारत के संविधान का अनुच्छेद उन्नीस में जो मौलिक अधिकार है, देश के प्रत्येक नागरिक को जो बोलने की आज़ादी है, संघ संगठन बनाने की आज़ादी है और अपने संगठन के सदस्यों के हित के लिए शांतिपूर्वक आंदोलन करने का अधिकार है। और यह हथियार राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने ब्रिटानिया हुकूमत को भगाने के लिए सत्य, अहिंसा और सत्याग्रह का जो हथियार इस्तेमाल किया था, यह बिहार कर्म भूमि है राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की। इसको माननीय मुख्यमंत्री कैसे भूल गए और यह आदेश कैसे प्रसारित हो गया? इनको तो तात्कालिक प्रभाव से वापस लेना चाहिए। हमने माननीय मुख्यमंत्री को, माननीय शिक्षा मंत्री को और अपर मुख्य सचिव को भी लिखा है कि आपने मौलिक अधिकार का हनन किया है, अनुच्छेद 19 का हनन किया है। हमने तो कोई बाधा पहुंचाई नहीं सरकारी काम में, किसी प्रकार का तोड़ फोड़ हिंसक कार्रवाई ही नहीं की है। आप ऐसा करके खुद एक संवैधानिक उपबंध का उल्लंघन किया है, इसीलिए स्वसम्मान इस दमनकारी आदेश को वापस कीजिए।
सर, अगर मान लीजिए सरकार के तरफ से कोई एक्शन हो जाता है, उसके बाद क्या होगा?
और भी जोरदार होगा। 20 का जो प्रदर्शन है, हमारी कहाँ कहाँ कमजोरी होती है वो सब दिखाई खत्म हो जाएगी। अब तो इतनी मजबूती ला दी इस आदेश ने, इतना आक्रोश और इतना माहौल को उत्तेजनापूर्ण बना दिया शिक्षा विभाग ने, उकसावेपूर्ण कार्रवाई करके कि जहाँ कहीं भी शिक्षक यदि बीमार भी होंगे तो वे इस प्रदर्शन में शामिल होंगे, क्योंकि उनको अपमानित किया गया है।
तो आपने सुन लिया कि शिक्षक संघ क्या सोचता है। स्वाभाविक तौर पर जो कार्यक्रम की रूपरेखा तय हुई है उसी कार्यक्रम के आधार पर आंदोलन चलेगा, धरना प्रदर्शन होगा, शिक्षा व्यवस्था बाधित नहीं होगी। लेकिन हाँ, इतना ज़रूर है कि इस कार्यक्रम के बाद अगर सरकार की तरफ से, शिक्षा विभाग की तरफ से कोई एक्शन होता है तो आंदोलन और बड़ा रूप इख्तियार करेगा। कैमरा पर्सन श्याम के साथ आशुतोष चंद्रा, kashish news, पटना।